Hello everyone, welcome to my YouTube channel navshiskitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं omelet, वो भी vegetable omelet. क्या आपने कभी पहले खाया है? तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना। इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर पहले वेजिटेबल्स को कट कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर प्याज, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी लिया है। आपके पास यदि और भी वेजिटेबल्स हैं तो आप उन्हें भी इसमें कट कर सकते हैं, चाहे तो उन्हें ग्रेट भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इन्हें बारीक बारीक चॉप कर रही हूँ। सबसे पहले हमने प्याज को बारीक कट करना है। प्याज को कट करने के बाद हम इसमें शिमला मिर्च को कट करेंगे। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please like, share and subscribe my channel. साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हम आपके लिए अच्छे अच्छी वेजिट नई नई रेसिपीज़ लेकर आते रहें। ये देखिए, इसी तरीके से हम शिमला मिर्च को भी कट कर रहे हैं। आपको इन सबको एकदम बारीक कट करना है, चाहे तो इसके लिए चॉपर की मदद भी ले सकते हैं, चॉपर में भी कट कर सकते हैं और नहीं तो हाथ से भी अच्छी बारीक हो जाती है। यहाँ पर मैंने सिर्फ प्याज, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी लिया है। आप चाहें तो गाजर ले सकते हैं, अदरक, हरी मिर्च। यदि ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो ज़्यादा स्पाइसेस डाल सकते हैं। चाहें तो शिमला मिर्च बहुत सारे कलर्स में मिलती हैं, वो ले सकते हैं। गोभी, फूल गोभी डाल सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी डाली है। तो बस इसी तरीके से इसे आप बनाइए और देखिए कि जैसे बच्चे या बड़े सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरीके से उन्हें अंडे में डालकर भी खिला सकते हैं। ज़रा भी इसमें टेस्ट नहीं आता है कि हम ऐसे सब्जियों को काट रहे हैं, क्योंकि सारी ही सब्जियाँ इतने अच्छे से पक जाती हैं कि ना ही कच्चे अंडे का टेस्ट आएगा और ना ही वेजिटेबल्स का कच्चा स्वाद आएगा। बस इस तरीके से आप सारी सब्जियों को एकदम से बारीक चॉप कर लीजिए। हमने एक साथ ही सारी सब्जियों को चॉप कर लिया है। एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और उसी में ही सारे बैटर को तैयार करेंगे हम। बस इस तरीके से आप भी फटाफट से इन्हें कट कर लीजिए। ऑमलेट्स तो आपने बहुत सारी वैरायटी के खाए होंगे, लेकिन आप एक बार मेरे तरीके का omelet बनाकर देखिए। सभी लोग रोज़ रोज़ ज़िद करेंगे कि यही बनाओ और इससे एक तो वेजिटेबल्स भी खाने में आती है और हेल्दी भी होता है। यदि आप डाइटिंग पर हैं तो भी आप इसे खा सकते हैं, खूब सारी वेजेस डालकर। तो ये देखिए, और यहाँ पर मैं चार अंडे ले रही हूँ क्योंकि ये जो हमारा बैटर है ये बहुत ज़्यादा है, तो हम यहाँ पे तीन अंडे आपको दिख रहे हैं, लेकिन हम इसमें एक अंडा और ऐड कर देंगे ताकि ये काफ़ी क्वांटिटी में बन जाएगा, जो कि चार लोगों के लिए सफिशिएंट है। ये देखिए, बस इस तरीके से सारे ही अंडों को तोड़ लीजिए और तोड़कर एक साथ रख लीजिए। पहले मैं तीन अंडे डाले हैं और उसमें सारी वेजेस को डाला है। वेजेस बहुत सारी हो गई तो हमने फिर एक अंडे को और इसके अंदर डाला ही, और हम इसमें बहुत ज़्यादा मसालों को यूज़ नहीं कर रहे हैं।
बस अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे और थोड़ा सा इसके अंदर लाल मिर्च को डालेंगे। ये देखिए हमने एक और अंडे को इसमें ऐड कर लिया है क्योंकि वेजेस बहुत सारी हो गई हैं तो हमने उसकी क्वांटिटी के हिसाब से इसे और डाल लिया है। बस ये हमने नमक डाला है टेस्ट की अकॉर्डिंग। ये देखिए, और यदि आपको नापना समझ में आए तो आप एक एक omelet के हिसाब से भी अंडे को ऐसे चार बार उसमें नमक करके डाल सकते हैं। और हमने रेड चिली पाउडर डाला है और इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल रहे हैं कट करके। देखिए इसका कलर जो है वो और भी बहुत अच्छा हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर टमाटर नहीं डाला है। आप चाहें तो टमाटर को बीच में से उसका गूदा अलग कर दीजिए और बाहर बाहर का कड़क पार्ट डालिए, तो इससे आपका omelet चिपकेगा भी नहीं और उसका omelet का टेस्ट जो है वो और भी अच्छा हो जाएगा। बस यहाँ पर हमने एक तरफ पैन रख दिया है। पैन गर्म होगा जब तक हम इसमें ऑयल भी डाल देते हैं, साथ में ऑयल भी गर्म हो जाएगा। और यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में हमें ऑयल लेना पड़ेगा क्योंकि हमारा omelet जो है वो बड़ा है। आप चाहें तो इसे चार बैचेस में अलग-अलग करके भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे एक ही बड़ा बना रही हूँ और उसके बाद उसके पीसेस को कट करके फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दूँगी। तो आप चाहें तो इसे अलग-अलग भी छोटा-छोटा बना सकते हैं। ये देखिए, बस इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए नमक मिर्च को। जब ये अच्छे से ये सारा कुछ मिक्स हो जाए तो उसके बाद में ऑयल गर्म होने पर गैस को मद्धा करना है। मद्धे गैस पर ही आप इसमें डालिए इसे। तेज़ गैस पर डालेंगे तो ये एकदम से जल जाएगा एक साइड से और पकेगा भी नहीं, वेजेस जो हैं वो पकेंगी नहीं अच्छे से, तो इसलिए हमें इसे थोड़ा मीडियम आंच पर ही पकाना है। ये देखिए, इसे हमें ढकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिना ढके ही ये इजीली पक जाता है। बस इस तरीके से इसे फैला लीजिए, फैलाकर और फिर इसे जब ये अच्छे से हो जाए आप पैन को हिलाकर चेक करिए। यदि ये साइड्स को छोड़ रहा है, ये देखिए इस तरीके से जब ये हिलने लगेगा इट मीन्स कि यह एक साइड से हो चुका है। फिर आप इसे एक मिनट के लिए तेज़ गैस पर करके और दो कड़छी की सहायता से इस तरीके से इसे फ्लिप कर दीजिए। तो फिर दूसरे साइड से भी इसे इसी तरीके से आप पका सकते हैं। इसी तरीके से हम दूसरी साइड से भी इसे पकाएंगे। ये देखिए अभी ये पलट नहीं पा रहा था क्योंकि ये हल्का सा कच्चा दिख रहा था। यदि हम कच्चे में इसे पलटेंगे तो ये टूट जाएगा। ये देखिए अब ये फ्लिप हो रहा है, तभी हम इसे फ्लिप करेंगे। ये देखिए बस इस तरीके से। और अब हम इसे अच्छे से पकने देंगे और पकने के बाद ये बहुत इजीली दोनों तरफ टर्न हो जाएगा। और इस तरीके से इसे दो तीन बार फ्लिप करके आप इसे अच्छे से पका लीजिए ताकि सारी वेजीज भी पक जाएंगी और अंडा जो है वो भी अंदर से पूरा पक जाएगा। ये देखिए हमारा omelet एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी वेजीज वाला बनके रेडी है। इसे आप टोमेटो सॉस हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और चाहें तो इसका सैंडविच बनाकर भी खा सकते हैं। ये।